दोस्तों कई बार अक्सर कई होटेल्स बिल्डिंग्स में फायर स्पार्क्स यहां शॉर्ड शर्क्रिट की वज़े से पूरी बिल्डिंग आग की लप्टों में आ जाती है जिससे काफी जानमाल का नुक्सान होता है और इस पर काबू पाना भी मौत को चुनौती देने जैस है लेकिन अब दिल्ली फायर सर्विस ने साथ करोड की लागत से बने दो फायर रोबोट को मैदान में उतारा है यह रोबोट बड़ी आपको चंद समय में ही काबू कर लेते हैं पानी की तेज बाचार गैस की तेज हवा से आग पर काबू पाना अब आसान हो जाएगा यह है रोबोट सौ मीटर की दूरी से ही आग पर काबू पा सकते हैं इसे बड़े ही असानी से रिमोट कंट्रोल के दोरा ऑपरेट किया जाता है जिससे फायर करमचारियों की जान को भी कोई खत्रा नहीं रहे जाएगा आपका इस रोबोट के बारे में क्या कहना है हमें बाक्स में जरूर बताईएगा